नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वो आपके बहुत काम आने वाली है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रधानमंत्री Ujjwala Yojana के अंदर आने वाली आपको जो समस्याएं हैं, परेशानी है, उसके बारे में कुछ जानकारी दूंगा। दोस्तों, प्रधानमंत्री Ujjwala Yojana बहुत ही अच्छी एक स्कीम है और सभी लाखों करोड़ों लोग इसका लाभ ले रहे हैं। कई लोगों ने इसका कनेक्शन ले लिया है और अभी भी बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें इसका कनेक्शन या इसका लाभ नहीं मिल पा रहा और वो हमसे सवाल पूछते हैं कि इसके अंदर Apply कैसे करें, क्या-क्या डॉक्यूमेंट इसमें देने हैं या किन-किन लोगों को इसके अंदर लाभ मिलेगा। तो यही इन सवालों के जवाब हम इस वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आप इसे ठीक से समझ सकें और इस अच्छी योजना का आप ले पाएँ। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि इस योजना में आप Apply कैसे कर सकते हैं। तो Apply करने के लिए आपके पास दो तरीके हैं। पहला तरीका, सबसे पहले आप अपने गूगल ब्राउज़र पर चले जाइए और गूगल ब्राउज़र पर आपको यहाँ पर लिखना है P M U Y, P M U Y dot G O V dot in, ठीक है, P M U Y dot G O V dot in यहाँ पर आपको लिखना है और उसके बाद इस तरह का एक पेज खुल जाएगा और यहाँ पर आप सबसे एंड में चले जाइए। सबसे एंड में जब आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड फॉर्म। डाउनलोड फॉर्म का आपको एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर आप क्लिक कीजिए। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपसे दो लैंग्वेज में फॉर्म डाउनलोड करने के लिए कहा जाएगा। चाहे आप Hindi में फॉर्म डाउनलोड कर लीजिए, चाहे आप इंग्लिश में, जिस भी भाषा या लैंग्वेज को आप पसंद करते हैं उस भाषा में आप फॉर्म डाउनलोड कर लीजिए। फॉर्म भर के आप अपने नज़दीकी गैस एजेंसी में जाइए, वहाँ पर आप अपने फॉर्म को जमा कर दीजिए। यह पहला तरीका। और दूसरा तरीका क्या है, आप सीधे ही अपनी नज़दीकी गैस एजेंसी में आप जा सकते हैं, वहाँ से आप फॉर्म ले सकते हैं और वो फॉर्म भर के आपको वहीं पर ही जमा करना पड़ेगा, ठीक है। अब दूसरी बात करते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए अगर इस योजना में आपको लाभ लेना है तो। तो सबसे पहले आपको देना पड़ेगा अपना आवासीय प्रमाण पत्र, यानी कि रेजिडेंशियल एड्रेस आपको देना पड़ेगा। दूसरा, आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। तीसरा, आपके पास जन, जन, जनधन अकाउंट होना चाहिए, जनधन खाता होना चाहिए। चौथा, आपके पास एक वैलिड मोबाइल नंबर होना चाहिए। जी हाँ, वैलिड मोबाइल नंबर होना चाहिए। मोबाइल नंबर इस योजना के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और आपके पास बीपीएल कार्ड होना चाहिए, बीपीएल कार्ड भी। और चौथ और लास्ट है जनगणना लिस्ट 2010 के अंदर आपका नाम भी होना चाहिए। तो आप ध्यान दीजिए, आपके पास एक आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए, दूसरा आपके पास जनधन खाता होना चाहिए, आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, आपके पास मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि चालू हो, और आपके पास बीपीएल कार्ड होना चाहिए या जनगणना लिस्ट 2010 के अंदर आपका नाम होना चाहिए। तो जब आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट होंगे, आप इन डॉक्यूमेंट्स को अपने फॉर्म के साथ लगाकर अपने नज़दीकी गैस एजेंसी में इसे जमा कर दीजिए, तो आपको इस योजना का लाभ मिल जाएगा। अब तीसरा सवाल होता है कि किन-किन लोगों को इस योजना में लाभ मिलेगा। तो लाभ मिलने के लिए सिर्फ दो कैटेगरी मेन है।
एक तो आपका बीपीएल कार्ड है या बीपीएल लिस्ट में अगर आपका नाम है तो भी आपको इस योजना का लाभ मिल जाएगा, और अगर आपका जनगणना लिस्ट 2010 में नाम है तभी आपको इस योजना का लाभ मिलेगा। इसके अलावा आपको इस योजना के लाभ मिलने में बहुत दिक्कत होगी या फिर आपको लाभ नहीं मिलेगा। तो ये कुछ सवाल थे जो आप हमसे लगातार करते थे, उसके जवाब मैंने आपको इस वीडियो में देने की कोशिश करी। तो अगर आपको कुछ भी आपके सवाल हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट करके, और अगर आपको ये वीडियो कैसी लगी वो भी हमें इस कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।